नमस्कार, मैं शिवम हूँ, आप The HD News देख रहे हैं। गर्मी का मौसम है, साथ ही प्रदूषण भी बढ़ रहा है। ऐसे में सवाल बहुत सारे खड़े होते हैं। नीतीश कुमार की बहुत सारी योजनाएं हैं, कोशिश की जाती है कि वातावरण को संतुलित रखा जाए, लेकिन हो नहीं पाता। अभी अभी रेटिंग आई है स्विट्जरलैंड की एजेंसी की तरफ से कि दिल्ली सबसे प्रदूषित शहर में घोषित किया गया है दिल्ली को। तो बहुत सारा सारी चीज़ें हैं जो हम बात करेंगे, लेकिन हम अभी जो बात कर रहे हैं वो इसलिए क्योंकि हम आए हुए हैं तुलसी वाटिका नाम की एक नर्सरी है गांधी मैदान के पास, और ये वाटिका है, नज़र डालिए पहले आप देखिए संतुष्टि से। ये ऐसी वाटिका है जहाँ पर हर किस्म के पौधे रखे हैं, जिनसे अलग-अलग किस्म के फूल यहाँ पर आ, मिलते हैं। और ये जो तुलसी वाटिका इसका नाम है, तो तुलसी आप समझिए, तुलसी भी एक पौधा है, तो उसी तरह का नाम रखा गया है। यहाँ पर निरीक्षण भी करते रहते हैं, लोग भी हैं यहाँ पर आ, काम कर रहे हैं। जैसा कि नीतीश कुमार हमेशा बोलते हैं कि एक पौधा लगाइए, और हर तरफ से बोला जाता है, हमें सिखाया भी जाता है स्कूल में कि एक पौधा लगाइए, वातावरण को शुद्ध बनाइए, स्वच्छ रखिए। इन सब चीज़ों पर चर्चा काफ़ी होती है, तो हम भी इसीलिए सोचे कि आते हैं और इस वाटिका का भ्रमण करते हैं, वाटिका की चीज़ों को आपको हम दिखाते हैं। अलग-अलग किस्म के फूल हैं, यहाँ से लोग आते हैं, ले जाते हैं। और यहाँ से आप यहाँ का जो मौसम है ना, वो बहुत कुछ बता देता है। यहाँ के मौसम से पता चल जाता है कि यहाँ का मौसम किस तरह से अलग है दूसरे जगहों के मौसम से। यहाँ पे पेड़ पौधे काफ़ी ज़्यादा हैं और यहाँ के मालिक से भी हम बात करेंगे। आप अपना नाम बताइएगा थोड़ा सा, मालिक से बात करते हैं। क्या नाम हुआ आपका सर?
जी, मेरा नाम अमरेंद्र प्रकाश हुआ।
अमरेंद्र जी, किस कितने दिनों से ये वाटिका है यहाँ?
जी। ये सर छः सात साल से ऊपर हो गए सर।
छः सात साल से ऊपर हो गया।
जी जी जी।
आ, कितने लोग आ जाते हैं प्रतिदिन अगर औसतन हम बात करें यहाँ पे पौधे खरीदने के लिए?
दस पंद्रह लोग तो आ ही जाते हैं।
दस पंद्रह लोग आ ही जाते हैं।
हाँ, औसत।
और लोगों को आप बताते भी हैं किस किस किस्म का यहाँ पर?
बिल्कुल बिल्कुल बताते हैं, लोगों को प्रोत्साहित करते हैं जितना संभव हो ज़्यादा से ज़्यादा पौधे लगाएं। चूँकि पौधा प्रकृति का एक कहा गया है कि प्रकृति का गहना है, पेड़ पौधा है तो हम लोग का जीवन है। अगर धरती पर पेड़ पौधा नहीं रहेगा तो हम लोग को लिए तो जीवन संभव नहीं है। इसलिए हम लोग पूरे लोगों को जो आते हैं, जो भी कस्टमर के रूप में प्लांट खरीदने, उनको प्लांट के बारे में बताते हैं, उसके महत्व के बारे में बताते हैं और उनसे कहते हैं कि जहाँ तक संभव हो आपके पास जो भी जो जगह है उस हिसाब से उसके अनुसार आप कुछ न कुछ पौधे ज़रूर लगाएं।
अच्छा, आ, कितने किस्म के आपके पास पौधे हैं यहाँ?
लमसम में पौधा अगर वैरायटी वाइज देखा जाए तो फल फूल ये सब मिला करके सौ के आसपास में वैरायटी हो जाएंगे।
फल फूल मिला के तो कितने फूल हैं?
इसमें से मान लीजिए कि आपका ज़्यादातर फूल आइटम है। फूल में जैसे कि कुछ तो हो गए फूल देने वाले आइटम, और बहुत सारे होते हैं जो फोलिएज प्लांट सिर्फ पत्तीदार होते हैं।
वो वो आ जाते हैं, उसकी संख्या ज़्यादा है, पत्तीदार पौधों की संख्या ज़्यादा होती है।
एक नज़र में बताइए कि ये सब कौन कौन सा है, थोड़ा सा हम दर्शकों को बता रहे हैं, ये किस चीज़ का है?
ये जैसे ये चांदनी का पौधा है।
चांदनी का पौधा है।
जी जी, इसमें वाइट कलर का फूल भी आता है।
हम्म
बहुत सुंदर, अगर ये चाहेंगे तो आप गमले में भी लगाकर इसको रख सकते हैं और ऐसे अगर गार्डन है, लॉन है तो वहाँ भी लगा सकते हैं। आउटडोर का आइटम है, बहुत अच्छा खूबसूरत फूल इसका होता है।
कौन कौन सा मुख्य यहाँ पर फूल मिल जाएगा?
जैसे परमानेंट फूल में आपको बेली का एक घड़ी अब गर्मी का मौसम आया, बेली होता है, जूही है, चमेली है, रात रानी है, इसके बाद में आपका उड़हुल है, सालों खिलने वाला फूल है, तागरी है, एलमेंडा है, मुसंडा है, ये सारा हाँ काफ़ी नाम है।
काफ़ी नाम है,
फिर इसके अंतर्गत तागरी में भी बहुत सारा वैरायटी आ जाता है, मुसंडा में भी बहुत सारे वैरायटी आते हैं, रंगन है तो रंगन के अंतर्गत दस वैरायटी, कम से कम दस वैरायटी भी आ जाते हैं।
अब वो यहाँ पे उपलब्ध है।
हाँ, लगभग कोशिश तो रहता है कि जहाँ तक हो लोग को सब वैरायटी दे, लेकिन ऐसा भी पॉसिबल नहीं होता कि हर वैरायटी एक साथ अवेलेबल हो।
प्रदूषण को भी यहाँ पर मतलब ये चूँकि पौधे लगाने से कम होता है तो लोगों को बताते होंगे प्रदूषण के बारे में भी कि आप लगाइए।
जी जी जी। हाँ हाँ हाँ, पौधा, पेड़ पौधा लगाने से वायु प्रदूषण और ध्वनि प्रदूषण दोनों रोकती है, दोनों रोकती है।
यहाँ पे कुछ लोग हैं काम कर रहे हैं, हम उनसे भी बात करेंगे।
जी।
ये लोग दिन रात मेहनत करते हैं, प्लांट लगाते हैं, मुसीबत तो होती होगी। सर अपना नाम बताइए।
शक्कर।
अच्छा सर क्या होता है, आप चूँकि पौधे लगाते हैं, थोड़ा दिखाइए पौधे लगाते हुए, तो ऐसे में कभी कभी ये होता होगा कुछ पौधे मुरझा जाते होंगे तो दुख नहीं होता?
होता है ना।
होता है, फिर क्या करते हैं?
फिर उसको कबाड़ लेते हैं तो उसको फिर दूसरा पौधा लगाते हैं।
फिर दूसरा पौधा लगाते हैं। अच्छा, वो कैसे पता चल जाता है कि ये पौधा जीवित रहेगा? कुछ अंदाज़ा होता है या सूखने के बाद ही पता चलता है?
सूखने के बाद पता चलता है।
सूखने के बाद पता चलता है। कितने पौधे एक दिन में लगा लेते हैं?
एक दिन में लगता होगा पचास पौधा लगा देते हैं अभी कबाड़ के कोची लगा देंगे।
आप पचास से ऊपर लगा रहे हैं तो कितने उसमें जीवंत हो जाते हैं, मतलब सही से बड़े हो जाते हैं?
पचास गो में वही दस गो मर जाता है चालीस गो बच जाता है।
चालीस को बच जाता है, तो ये उपलब्धि है।
हाँ।
चलिए, तो ये लोग काम करते हैं, इनका कहना है कि पचास पौधे हम लोग लगाते हैं तो चालीस जीवंत रहते हैं, दस मर जाते हैं। तो आप लोगों से भी अनुरोध है, क्योंकि वातावरण में काफ़ी प्रदूषण है और इसी वजह से कोशिश ये की जाती रही है कि एक पौधा कम से कम हर कोई लगाए। और चूँकि हम लोग इस तुलसी वाटिका में हैं, यहाँ पर खासकर तुलसी नाम दिया गया है और साथ ही चूँकि फूल है तो फूल का बहुत ज़्यादा महत्व है। अब मुस्कुराहट लाने के लिए हम फूल का यूज़ कर देते हैं, कभी-कभी किसी के चेहरे पर कोई उदास होता है तो। कभी ऐसा भी होता है कि मंदिर जाने के लिए हम फूल ले जाते हैं, देवी देवताओं पर चढ़ाते हैं, किसी को गिफ्ट देना होता है तो वो भी फूल से हम गिफ्ट गिफ्ट उनको देते हैं, फूल ही देते हैं। तो ये सब चीज़ें हैं जिनके लिए लोग आते हैं, यहाँ से ख़रीदते हैं फूल और कोशिश यही होती है कि अपने घर पे भी ऐसा ही एक माहौल बनाया जाए। तो आप लोगों से भी अनुरोध है, कोशिश करें ज़्यादा से ज़्यादा खरीदें। ये गांधी मैदान के बगल में है तुलसी वाटिका, जहाँ पर हर किस्म के पौधे हैं। आप पौधों का एक नज़ारा देखिए, यहाँ से वहाँ तक पूरा जो नज़ारा है वो देखने को मिलेगा कि यहाँ पे अलग-अलग किस्म के फूल हैं, जैसा कि उन्होंने बताया था। तो बारह मास का भी फूल है, कोई अपने सीजनल जो होते हैं फूल वो भी हैं। तो यहाँ का देखिए बहुत सा दृश्य जो है ना वो बहुत अच्छा लगता है। जब हम देखते हैं कि चारों तरफ हरियाली है तो जल जीवन हरियाली की बात आ जाती है। तो हरियाली होनी चाहिए और हम बात करते रहेंगे, तमाम खबरों से आपको रूबरू कराएंगे। फिलहाल यही कि कोशिश करें एक पौधा ज़रूर लगाएं जिससे कि आपका वातावरण स्वच्छ हो। हम आपको तमाम खबरों से रूबरू कराएंगे, आप देखते रहिए The HD News।